आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, question is if triangle ABC is right angle triangle at B, AB is equal to 30 degree and angle ACB is equal to 60 degree, then what is the value of AC? देखो क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है, हमें क्वेश्चन में गिवन है कि कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया अपने पास, ठीक है। इस राइट एंगल ट्रायंगल की, इस राइट एंगल ट्रायंगल की जो साइड, ये साइड्स हो गई, यानी ये ए बी और सी, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, एंगल बी पर राइट एंगल हो गया, angle so A B is equal to thirty, thirty centimetre बोला गया है, and angle A C B is equal to कितना है, सिक्सटी डिग्री है। ओके, हमें फाइंड करना है angle, sorry side A B A C find करना है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में तो ये जो एंगल थर्टी डिग्री है और ये नाइन्टी है, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री हो जाएगा। और हम जानते हैं कि भाई, अ, जो A B, A B, B C और ए सी, यहाँ ए बी के सामने कौन सा एंगल बना हुआ है, तो ए बी के सामने बना हुआ है sixty degree angle, B C के सामने बना, बी सी के सामने बना हुआ है थर्टी डिग्री एंगल, और यहाँ बना हुआ है नाइन्टी डिग्री एंगल। तो हम जानते हैं कि थर्-, सिक्सटी के सामने जो, अ, साइड होती है वो क्या होती है, रूट थ्री होती है। थर्टी के सामने जो साइड होती है वो क्या होती है, वन होती है, और नाइन्टी के सामने जो साइड होती है वो क्या होती है, टू होती है। राइट एंगल ट्रायंगल में यही रेशो होता है साइड्स का, ठीक है। तो अब देखो क्वेश्चन में क्या कहना है कि सिक्सटी के सामने कितनी है, थर्टी, यानी रूट, यानी थर्टी वैल्यू किसकी है, रूट थ्री की वैल्यू सब थर्टी। तो हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है ए सी, तो ए सी के सामने कितना एंगल है, तो टू, तो ए सी के सामने टू है तो टू की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, यानी sixty divide by root three that is twenty root three, यानी ए सी की वैल्यू हो चुकी है अपने पास ट्वेंटी रूट थ्री, यानी option B is correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।